हेलो फ्रेंड्स, आज की ये रेसिपी बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही टेस्टी है। बारिश का सीज़न स्टार्ट हो रहा है और ऐसी रेसिपी न बने ये हो नहीं सकता है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और इसको बनाते हैं। यहाँ पे अजवाइन, जीरा, धनिया और सौंफ लिया है। तो धनिया 2 चम्मच है, बाकी सारी चीज़ें आधी आधी चम्मच है। इसके बाद से इसको ऐसे ही पैन चढ़ा देंगे गैस पे और ऐसे ही भून लेंगे। इसमें तेल हमें नहीं ऐड करना है, बस इसको भून लेना है। थोड़ी सी सौंधी सौंधी खुशबू आने लगे तब हम इसमें जीरा ऐड करेंगे और सौंफ ऐड करेंगे। अजवाइन को सबसे लास्ट में ऐड करेंगे। तो यहाँ पे हल्का हल्का भुन गया है। गैस का फ्लेम हमें यहाँ पे लो रखना है। तो जीरा भी ऐड कर दिया, इसके बाद से सौंफ ऐड कर दिया। अब इन सभी को अच्छे से भून लेंगे। तो यहाँ पे ये भुन के रेडी हो गया है। देखिए हल्का हल्का धुआं आने लगा है इससे। इसके बाद से इसमें अजवाइन डाल देंगे और गैस बंद कर दिया है। अजवाइन ऐसे ही भुन जाएगा इसमें, क्योंकि पैन गरम है। तो यहाँ पे देखिए ये भुन के रेडी हो गया है। गैस मैंने बंद कर रखा है। अब इसको निकाल लेंगे एक बर्तन में। तो इसको ठंडा होने दिया था। अब मिक्सी का जार ले लेंगे और इसी में इसको ऐड कर लेंगे। यहाँ पे 1 इंच अदरक का टुकड़ा, 5 से 6 मिर्ची, आप जितना तीखा पसंद करते हो वो ले सकते हैं। इसके बाद से थोड़ा सा धनिया ले लेंगे। धनिया थोड़ा ज़्यादा ही लीजिएगा, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अब इन सभी चीज़ों को हमें पीस लेना है। अच्छा, आप चाहें ना तो यहाँ पे लहसुन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लहसुन प्याज डालना चाहे तो मैं बिना लहसुन प्याज का बना रही हूँ। यहाँ 4 से 5 आलू बॉयल कर रखा है। अब इसको छील लेंगे। आलू छील के इसको बॉयल नहीं करना है, ऐसे ही आलू रख दिया था। अब ये छील लेंगे। तो यहाँ पे सारे आलू छिल गए हैं। अब इसको क्या करेंगे, ऐसे ही रखेंगे और गैस पे चढ़ा दिया है कढ़ाई। कढ़ाई को थोड़ा सा गर्म होने देंगे। इसके बाद से इसमें ऐड करेंगे 2 से 3 चम्मच तेल। यहाँ पे पंचफोरन ऐड किया है। पंचफोरन में जीरा, अजवाइन, सौंफ ऐड किया है। इसके बाद से जो हमने तड़का बना के रखा था उसको इसमें ऐड कर देंगे। तड़का नहीं, सॉरी, जो हमने मसाले बना के रखे थे उसको इसमें ऐड करेंगे। आप यहाँ पे चाहें तो प्याज भी ऐड कर सकते हैं और उसके बाद से ये मसाले ऐड करें। तो मसाले ऐड करके भून लेंगे और देखिए यहाँ पे ये भून गया है। इसके बाद से इसमें हल्दी पाउडर ऐड करेंगे और इसके बाद से उसको भी भूनने के बाद इसमें आलू ऐड कर देंगे। तो आलू को भी ऐड करके ऐसे ही हाथों से मसल मसल के इसमें ऐड करें और इसको अच्छे से चला लें। इसके बाद स्वाद अनुसार नमक मिला लिया है और इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
2 से 3 मिनट तक इसको भुने और बहुत ही अच्छे से ये भुन जाता है और बहुत टेस्टी लगता है, क्योंकि इसमें हमने कोई सा भी और मसाला नहीं ऐड किया है, केवल इसमें खड़े मसाले ही ऐड किए हैं। जैसे मार्केट में समोसा या कचौड़ी मिलती है ना, बिल्कुल उसी स्टाइल में ये। और थोड़ा सा इसमें मैंने यहाँ पे आमचूर पाउडर ऐड किया है, जिससे ये बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा और इसका ना खट्टा मीठा सा स्वाद आएगा। इसके बाद से इसको निकाल लेंगे और थोड़ा सा इसको ठंडा होने देंगे। तो यहाँ पे सारे मसाले निकाल लिए हैं, अब इसको ठंडा होने देते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है, यहाँ पे मैं ले रही हूँ चीज़, और चीज़ को ऐड करने से ना पकौड़े का स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो एक बार इस तरीके से ज़रूर बनाइएगा फ्रेंड्स। और यहाँ पे ना चीज़ को ऐसे ही बराबर हिस्सों में काट लेंगे। 4 टुकड़ा किया है एक चीज़ का, और ये बहुत ही आसानी से आपको कहीं भी मार्केट में मिल जाता है। तो एक बार इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। मैंने यहाँ पे लिया है ब्रेड, और ब्रेड का जो साइड का हिस्सा होता है उसको काट के निकाल लेंगे और केवल हमें बीच का हिस्सा ही चाहिए। तो आप इसको पहले कट कर लें, उसके बाद से इससे बनाएंगे पकौड़े। तो यहाँ पे देखिए चारों साइड से मैंने यहाँ पे निकाल लिया है और बहुत ही आसान सी रेसिपी है, बहुत ही टेस्टी लगती है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे ब्रेड सारा निकाल के एक साइड में रख लिया है। अब ये जो आलू को हमने स्टफिंग बना के रखा था ना, इसको मिक्स कर लिया है। अब इसको क्या करेंगे, इसी चीज़ के अंदर इसको आलू के अंदर ही चीज़ भरेंगे। तो देखिए मैंने ऐसे ही इसको गोल लड्डू टाइप का बना लिया है और इसके अंदर जैसे आप कोई सा भी चीज़ भरते हैं ना, वैसे ही इसको भरना है। और देखिए बस ऐसे ही हमें सारे बाउल को भर लेना है। बॉल ऐसे ही बना के रेडी कर लेना है। बहुत आसान है इसको बनाना। तो सारे भर गए हैं। इसके बाद से एक बर्तन लिया है, उसमें पानी ले लिया है और थोड़ा सा दूध, दोनों लिया है, पानी और दूध, जिससे ब्रेड का टेस्ट ना बिल्कुल मतलब थोड़ा सा क्रिस्पी क्रिस्पी लगेगा। जब आप खाओगे ना तो इसमें क्रिस्पी आएगा। तो यहाँ पे इसको भिगो के और हाथों से ऐसे ही दबा लेना है हमें और इसके ऊपर ऐसे ही इसको लगा लेना है। तो ब्रेड का बॉल बन के रेडी हो गया। थोड़ा सा अगर जो कहीं ऐसे रह जाए ना तो इसको ऐसे ही हाथों से पकड़ के इसमें दबा देंगे, जिससे ये बहुत ही अच्छे से सेट हो जाएगा और बॉल बन के रेडी हो गया। तो बस ऐसे ही सारे हमें भर लेना है। और देखिए बहुत ही आसान है इसको भरना और बॉल बन के रेडी।
यहाँ पे गैस पे चढ़ा दिया है कढ़ाई और तेल गरम हो गया है। गैस का फ्लेम ना खूब हाई हो और ना ही ज़्यादा लो हो, नहीं तो ब्रेड है ये तेल भी सोखता है। तो इसीलिए तेल को पहले हाई गरम हो जाने देना, उसके बाद से हमें इसमें बॉल ऐड करना है और गैस का फ्लेम उसके बाद मीडियम रख देंगे ताकि ज़्यादा ये ऊपर से नहीं हो तो क्या होगा ना, क्रिस्पीपन अंदर के साइड नहीं रहेगा, ऊपर के साइड जल जाएगा और अंदर के साइड थोड़ा सा भी मतलब पकेगा नहीं। तो इसके लिए गैस का फ्लेम लो रखें। और देखिए यहाँ पे तल के रेडी हो गया और देखिए तेल भी ज़्यादा नहीं पिया हुआ है। तो ऐसे ही थोड़ा सा ध्यान रखें कि हमें बॉल कब डालना है और तेल कैसे गर्म होना चाहिए, टेम्परेचर देख के ही। इसके बाद से मैंने दूसरा बैच भी इसमें ऐड कर दिया है और बहुत ही टेस्टी सा पकौड़ा तल के रेडी हो गया है। इधर चाय भी बन के रेडी हो रही है, तो चाय और पकौड़ा बहुत ही टेस्टी लगेगा फ्रेंड्स। तो एक बार इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। और देखिए इसके साथ धनिया की चटनी बना लें या सॉस ले लें, टमाटो सॉस। बहुत ही टेस्टी सा मज़ेदार सा पकौड़ा बन के रेडी हो गया है। मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ, देखिए कितना क्रिस्पी बना हुआ है और चीज़ देखिए इसके अंदर। तो आप एक बार इस तरीके से बनाएंगे ना तो आपके बच्चे बार बार इसको मांगेंगे खाने के लिए। बच्चों से लेके बड़ों तक सबको ये पसंद आएगा। तो एक बार इसको ज़रूर ट्राई करिएगा और कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों को मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। थोड़ी सी भी पसंद आए ना तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करिए और चैनल पे नए तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। और फ्रेंड्स वीडियो तो देख रहे हैं लेकिन लाइक नहीं कर रहे हैं, तो लाइक ज़रूर करिए, कमेंट ज़रूर करिए और मुझे सपोर्ट ज़रूर करिए। तो फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। Thank you आपको पूरा वीडियो देखने के लिए। लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो लाइक सबसे पहले कर दीजिए, उसके बाद से कमेंट करिए और इसको बना के ट्राई ज़रूर करिएगा।